कार पार्किंग को लेकर हुए विवाद में आरूपी दिलीब दिव्टे ने चौपन वर्षी महिला के बेटे के साथ मार्पिट की और अश्लिल गाली गलोच की 25 मई को हुई इस घटना में फरियादी के बेटे ने कार को पार्किंग से बाहर निकालने के दौरान सड़क से लगी लोहे के बेंच को हटा दिया बेंच को क्यों हटाये गया इसी बात को लेकर आरूपी दिव्टे द्वारा कहां सुने शुरू हुई गुस्से में पीटना भी शुरू कर दिया और उसका चश्मा भी तोड़ दिया इसी दोरान सह आरोपी व मुख्य आरोपी प्रमोद दिवटे का बड़ा भाई दो पईया वहां लेकर वहां आ गया और महिला के पैर पर वहां चढ़ा दी जिससे महिला मूँ के बल गिर पड़ी इस जगणी के दोरान आरोपी ने फिरियादी को जान से माने की इधम की दी इस जगणी के दोरान आरोपी दोरातरां आरोपी ने फिरिया चाहा है जीवे मारने चे उद्दश आने तेंचा आंगावर गाडी आनली बाईचा पन्ती गाडी तीचा पायावर गेली आनी थी खाली पडली। जीवे मारने चे उद्दश आने तेंचा पायावर गेली तेंचा पायावर गेली बाईचा पायावर गेली खाली आनी थी खाली। परवन्गी दिलेली आएका आणि या बप्ति ते आपले आमदाराचे कान टोस्तील का महिलेला नयाय देतील का बबले आएकाँ कान टोस्तील कामदाराच या बबले आएका आखले आएकाँ किस्तील का महिले आनि इस मामले में गनेश पेट पुलिस ने जाच कर फिर्यादी द्वारा दी गई शुकायत पर कारवाई करते हुए विवित धाराओ के तहट मामला दर्जोनी की उम्मीद थी लेकिन ऐसार नहीं हो पाया क्योंकि विधायक प्रवीन दट के अपने समर्थकों के खिलाफ दर्ज अपराद से नाराज अपने कई समर्थकों के साथ शनिवार को गनेश पेट थाने पहुचे साथ ही अपनी ड्यूटी पर तनाग पुलिस पर जूटा मुकदमा दर्ज कराने के लिए दबाव बना कर पुलिस पर दबाव बनाने की कोशिश की किसी समवधानिक पत पर आसीन व्यक्ति का महिला पिडिता के खिलाफ जाना और मामले की बिना किसी जाँच के अपरादियों का समर्थन करना घोर निंदनी है कई पुलिस करमी दबाव में है इसलिए सामाजी कारेकरता निदन रेवत का द्वारा प्रवीन दटके पर कारवाई की मांग की गई है इंडिसेन नियूस के लिए राजकुमार मोड के साथ शिती जादेश मुकी रिपोर्ट